studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल। देश को जाने Australia. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आज हम एक ऐसे देश के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसे बीचेस का देश कहा जाता है। यह देश दुनिया की सिक्स्थ लार्जेस्ट कंट्री है और इसके साथ ही दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जो पूरे महाद्वीप यानी कि कॉन्टिनेंट को कवर करता है। जी हां, हम बात कर रहे हैं Australia की। पृथ्वी पर मौजूद टोटल सात कॉन्टिनेंट्स में से Australia सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है, जो पैसिफिक और इंडियन ओशियन के बीच पूरी तरह से सदर्न हेमिस्फीयर में स्थित है। Australia एक सॉवरेन देश है जिसमें ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट, तस्मेनिया के आइलैंड्स और कई छोटे-छोटे आइलैंड्स शामिल हैं। इसीलिए इसे आइलैंड कॉन्टिनेंट के नाम से भी जाना जाता है। Australia के एक बड़े हिस्से को रेन थर्स्टी कहा जाता है। इसके साथ ही केवल 4% भूमि पर खेती होती है और यहां कई अनोखी वेजिटेशंस और वाइल्ड लाइफ पाई जाती हैं। हालांकि Australia मुख्य रूप से एक एग्रीकल्चरल और पैस्टोरल कंट्री रहा है, लेकिन अर्बन एरियाज में रहने वाले लोगों की संख्या बहुत अधिक है। साथ ही अधिकांश पॉपुलेशन ईस्टर्न और साउथ ईस्टर्न रीजन्स में कॉन्सेंट्रेटेड है। इस देश के ब्रीफ इंट्रोडक्शन को सुनते हुए आपके मन में अनेक प्रश्न आए होंगे, जैसे कि क्यों Australia को रेन थर्स्टी बोला जाता है? यहाँ की नेचुरल वेजिटेशन और लाइफ दुनिया के बाकी हिस्सों से कैसे अलग है? पॉपुलेशन केवल कुछ क्षेत्रों में ही क्यों केंद्रित है? यहाँ के लोगों ने अपने लैंड और वाटर रिसोर्सेज को कैसे मैनेज किया है? आज की इस चर्चा में हम इन्हीं सवालों के जवाबों को समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए Australia को जानते हैं। Geography of Australia. दोस्तों, मेनलैंड Australia 9 डिग्री और 44 डिग्री लैटिट्यूड साउथ और 112 डिग्री और 154 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड के बीच स्थित है। 76 लाख स्क्वायर किलोमीटर के एरिया के साथ Australia ओशियानिया रीजन में सबसे बड़ा देश है, जिसे फ्लैटेस्ट और ड्राइएस्ट कॉन्टिनेंट के रूप में जाना जाता है। क्योंकि Australia सदर्न हेमिस्फीयर में स्थित है, यहां का मौसम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के बिल्कुल विपरीत है। Australia रीजन को तीन फिजिकल डिविजन्स में विभाजित किया जा सकता है। वो तीन डिविजन्स हैं the western plateau, the eastern highlands and the central lowlands. Australia का वेस्टर्न पार्ट एक बहुत बड़ा प्लेटो है जो कि कॉन्टिनेंट का लगभग टू थर्ड हिस्सा कवर करता है। अधिकांश प्लेटो डेजर्ट और सेमी डेजर्ट एरिया है, जिसे आमतौर पर आउटबैक के रूप में जाना जाता है। यह क्षेत्र मुख्य रूप से फ्लैट है और छोटे-छोटे श्रब्स यानी कि झाड़ियों से ढका हुआ है।
Australia के प्लेटो इंडिया के डेक्कन प्लेटो के जैसे ओल्ड रॉक से बनी हुई हैं, जो आयरन ओर और गोल्ड जैसे मिनरल से समृद्ध हैं। दूसरी तरफ ईस्टर्न हाईलैंड्स हैं, जो कि Australia के ईस्ट कोस्ट के समानांतर स्थित हैं। वो नॉर्थ में ट्रॉपिकल केप यॉर्क पेनिनसुला से लेकर साउथ में बैस स्ट्रेट तक फैले हुए हैं, जिसका सदर्न एक्सटेंशन टैस्मेनिया तक और वेस्टर्न एक्सटेंशन वेस्ट विक्टोरिया तक फैला हुआ है। इसके साथ ही ईस्टर्न हाईलैंड्स ऊँचे प्लेटोज की एक लंबी चेन बनाते हैं, जिसे ग्रेट डिवाइडिंग रेंज के रूप में जाना जाता है। इसे ईस्ट ऑस्ट्रेलियन कॉर्डिलेरा भी कहा जाता है। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज में कई माउंटेन रेंजेस, प्लेटोज और रोलिंग हिल्स का एक विशाल संग्रह शामिल है। ये दुनिया की पांचवी सबसे लंबी लैंड बेस्ड माउंटेन रेंज बनाता है। पहाड़ों का ये 3700 किलोमीटर हिस्सा Australia की सबसे इंपॉर्टेंट नदियों और दुनिया के सबसे बड़े ground water source Great Artesian Basin में पानी पहुंचाता है। इसके साथ ही 2234 मीटर्स की ऊंचाई के साथ माउंट कॉजियोस्को Australia की हाईएस्ट पीक है। Australia की अधिकांश नदियाँ ईस्टर्न हाईलैंड से निकलती हैं। इसके अलावा प्रसिद्ध ग्रेट बैरियर रीफ मुख्य रूप से ईस्टर्न हाईलैंड से संबंधित है। ये रीफ 1900 किलोमीटर से अधिक लंबी है और ईस्टर्न कोस्ट से इसकी दूरी 30 से 240 किलोमीटर तक वेरी करती है। इसका निर्माण कोरल्स के स्केलेटन्स के डेपोजिशन के कारण हुआ है। कोरल्स एक तरह के छोटे समुद्री जीव होते हैं, जो कि ट्रॉपिकल रीजन्स में गर्म और साफ पानी में पथरीले सी फ्लोर के करीब मौजूद होते हैं। लगभग 400 प्रकार के कोरल्स और 1500 मछलियों की प्रजातियों के साथ ग्रेट बैरियर रीफ दुनिया में कोरल रीफ्स के लार्जेस्ट कलेक्शन के रूप में प्रसिद्ध है। ग्रेट बैरियर रीफ की इन्हीं विशेषताओं के कारण 1981 में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में इसे शामिल किया गया था। वेस्टर्न प्लेटो और ईस्टर्न हाईलैंड्स के बीच एक एक्सटेंसिव लोलैंड है, जिसे सेंट्रल लोलैंड्स के नाम से जाना जाता है। ये महाद्वीप के नॉर्थ में गल्फ ऑफ कार्पेंटेरिया से लेकर Australia के सदर्न शोर तक फैली हुई है। सेंट्रल लोलैंड्स की एवरेज ऊंचाई 150 मीटर से भी कम है। इसके साथ ही Australia की largest inland lake, Lake Eyre, समुद्र तल से लगभग 12 मीटर नीचे स्थित होने के साथ Australia का सबसे लोएस्ट पॉइंट है। The Murray and the Darling जैसी Australia की प्रमुख नदियाँ सेंट्रल लोलैंड्स के सदर्न पार्ट से होकर बहती हैं। इस लोलैंड से बहने वाली सभी नदियाँ समुद्र तक नहीं पहुँच पाती और उनमें से अधिकांश इनलैंड लेक्स में गिरती हैं और इसी वजह से लेक एयर के आसपास सेंट्रल लोलैंड्स का एक बड़ा हिस्सा इनलैंड ड्रेनेज का क्षेत्र बनता है। वैसे तो Australia लगभग 150 वॉल्केनोज का घर है, लेकिन मेनलैंड Australia में हजारों साल से कोई भी एक्टिव वॉल्केनो नहीं है।
हालाँकि मैकडोनल्ड और हर्ड आइलैंड्स जो कि वेस्टर्न Australia से इकतालीस किलोमीटर की दूरी पर एक्सटर्नल टेरिटरीज हैं, वहाँ इस महाद्वीप का एकमात्र एक्टिव वॉल्केनो पाया जाता है, जिसे बिग बेन वॉल्केनो के नाम से जाना जाता है। अगर हम क्लाइमेट की बात करें तो अधिकांश Australia सूखा है। हालाँकि समुद्र की ओर से चलने वाली विंड्स Australia के ईस्टर्न, साउथ वेस्टर्न और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट से टकराती हैं और इसी वजह से इन क्षेत्रों में भारी वर्षा होती है। ये रीजन्स गर्मियों में ट्रेड विंड्स और सर्दियों में वेस्टर्लीज से प्रभावित होते हैं। इसके साथ ही नॉर्दर्न रीजन्स में मानसून विंड्स की वजह से समर सीजन्स में रेनफॉल देखने को मिलती है। लेकिन eastern highlands in rain bearing winds के लिए एक बैरियर के रूप में कार्य करता है और इसी कारण वेस्ट की ओर रेनफॉल कम होती जाती है। सेंट्रल और वेस्टर्न Australia के काफी बड़े हिस्से में बहुत कम या बिल्कुल भी वर्षा नहीं होती। इसीलिए Australia के विशाल आंतरिक भाग में हॉट डेजर्ट टाइप क्लाइमेट पाया जाता है और इसे रेन थर्स्टी बोला जाता है। साथ ही अधिकांश पॉपुलेशन ईस्टर्न और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में केंद्रित है। Australia का लैंड और क्लाइमेट विभिन्न प्रकार के नेचुरल रिसोर्सेज के डिस्ट्रीब्यूशन को प्रभावित करता है। आइए देखते हैं Australia के रिसोर्सेज और उसके यूटिलाइजेशन को। दोस्तों, हमने अभी तक जाना कि Australia बहुत लिमिटेड फ्रेश वाटर रिसोर्सेज के साथ ह्यूमंस के द्वारा बसाया हुआ ड्राइएस्ट कॉन्टिनेंट है, पर यह प्लांट्स, वाइल्ड लाइफ और मिनरल्स में बहुत ही धनी देश है। पानी की कमी के बावजूद Australia आधुनिक तकनीक की मदद से अपने रिसोर्सेज का काफी हद तक उपयोग करने में सक्षम रहा है और इसीलिए इसे दुनिया के सबसे इंडस्ट्रियलाइज्ड देशों में से एक माना जाता है। पर्याप्त वर्षा न होने की वजह से यहां केवल 4% भूमि ही खेती के लिए इस्तेमाल की जाती है। देश के साउथ वेस्ट, साउथ ईस्ट और ईस्टर्न कोस्टल क्षेत्रों में जहाँ पर्याप्त वाटर सप्लाई मिलता है, वहाँ मुख्य रूप से खेती की जाती है। इसके अलावा इन क्षेत्रों में साइंटिफिक फार्मिंग मेथड्स का इस्तेमाल बड़े स्तर पर किया जाता है। वीट यानी कि गेहूँ Australia का सबसे इंपॉर्टेंट फूड क्रॉप है। न्यू साउथ वेल्स और वेस्टर्न Australia बड़े वीट ग्रोइंग स्टेट्स में शामिल हैं। साथ ही क्वींसलैंड में टोबैको, शुगरकेन और कॉटन जैसे क्रॉप्स उगाए जाते हैं। इसके अलावा इस देश में उगाई जाने वाली दूसरी फूड क्रॉप्स में ओट्स, बार्ली और मेज शामिल हैं। राइस की खेती सिर्फ इरिगेटेड लैंड्स पर की जाती है। Australia बहुत लंबे समय तक दुनिया के बाकी हिस्सों से अलग थलग रहा। नतीजतन Australia की कुछ फ्लोरा और फौना अन्य हिस्सों में पाए जाने वाले फ्लोरा फौना से काफी अलग है। यहाँ पर कई प्रकार के रेन फॉरेस्ट्स पाए जाते हैं। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट्स जो कि मुख्य रूप से नॉर्थ ईस्ट में मिलते हैं, पौधों और जानवरों की प्रजातियों में सबसे समृद्ध हैं। इसके अलावा मिड ईस्टर्न रीजन में सब ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट और साउथ ईस्ट और तस्मेनिया में ब्रॉड लीफ रेन फॉरेस्ट्स पाए जाते हैं।
कोआला बेयर और यूकेलिप्टस ट्री एक प्रतिष्ठित ऑस्ट्रेलियन जोड़ी बनाते हैं। यूकेलिप्टस एक तरह का एवरग्रीन ट्री है, जिन्हें गम ट्रीज भी कहा जाता है। इनकी कुछ वैरायटीज जैसे कि जारा और कर्री टिम्बर के लिए मुलायम होती हैं। Australia में पाया जाने वाला दूसरा कॉमन ट्री है वॉटल। दोस्तों, किसी क्षेत्र में नेचुरल वेजिटेशन का डिस्ट्रीब्यूशन वहाँ होने वाली वर्षा की मात्रा द्वारा नियंत्रित होता है और इसी वजह से Australia में फॉरेस्ट्स कोस्ट के करीब और ग्रासलैंड्स सूखे रीजन्स में पाए जाते हैं। पाम, बैम्बू और सीडार जैसे trees north eastern coastal areas के फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। इसके अलावा तस्मेनिया और साउथ ईस्टर्न पार्ट्स में यूकेलिप्टस ट्रीज की बहुतायत है। ड्राई एरिड रीजन्स में कैक्टस और थॉर्नी ग्रास जैसे पौधे पाए जाते हैं। Australia की ग्रासलैंड दो प्रकार की हैं, ट्रॉपिकल और temperate. Tropical grasslands northern regions में पाए जाते हैं, जिन्हें सवैनाज के रूप में जाना जाता है। वहीं दूसरी तरफ temperate grasslands Murray Darling basin में पाए जाते हैं, जिन्हें डाउन्स कहा जाता है। अगर हम वाइल्ड लाइफ की बात करें तो Australia के अधिकांश जानवर मार्सुपियल्स होते हैं। मार्सुपियल्स मैमल्स का एक ऐसा ग्रुप है जिसे आमतौर पर पाउच्ड मैमल्स कहा जाता है, क्योंकि उनके पेट के पास एक पाउच होती है जिनमें वो अपने यंग वंस को रखते हैं। कैंगरू, कोआला और वॉलबी इस तरह के जानवरों के जाने माने उदाहरण हैं। इनके अलावा प्लैटिपस नामक एग लेइंग मैमल तस्मेनिया सहित ईस्टर्न Australia में पाया जाता है। यहाँ की महत्वपूर्ण पक्षियों में एमू, कूकाबुरा और लायर बर्ड्स शामिल हैं। इन ऑस्ट्रेलियन बर्ड्स की कई खास विशेषताएँ भी हैं, जैसे लायर बर्ड एक बेहतरीन मिमिक है। ये दूसरी बर्ड्स के साउंड्स ह्यूमन वॉइस और कार इंजन्स जैसी आवाजें निकाल सकता है। इसके अलावा कूकाबुर्रा को उसकी अजीबोगरीब हँसी जैसी आवाज के कारण लाफिंग जैकैस के नाम से जाना जाता है। अभी तक हमने Australia की जियोग्राफी को समझा। आइए एक नजर डालते हैं यहाँ के इतिहास पर। किसे इस देश का खोजकर्ता माना जाता है और कैसे Australia का लिखित इतिहास यहाँ पर हुए यूरोपियन मैरीटाइम एक्सप्लोरेशन के साथ शुरू हुआ। Brief history of Australia. दोस्तों, Australia एक ऐसा देश है जिसका नाम उसकी खोज से पहले ही रख दिया गया था। जब यूरोपियंस दुनिया में अलग-अलग देशों की खोज कर रहे थे, तब उनके द्वारा खोजे गए सभी देश अर्थ के नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में स्थित थे और उनका मानना था कि सदर्न हेमिस्फीयर केवल ओशन से घिरा हुआ है। लेकिन कुछ एंशिएंट साइंटिस्ट्स की धारणा थी कि सदर्न हेमिस्फीयर में एक बड़ा लैंडमास जरूर है।
और उन्होंने इसका एक काल्पनिक नाम रखा और वो था टेरा ऑस्ट्रेलिस इनकॉग्निटा, जिसका अर्थ था सदर्न रीजन में एक गुप्त या अनजान भूमि। और इसी वजह से Australia को द ओल्डेस्ट कॉन्टिनेंट के रूप में भी जाना जाता है। Australia को लास्ट ऑफ लैंड्स भी कहा जाता है, क्योंकि एंटार्क्टिका के अलावा यूरोपियंस के द्वारा खोजा जाने वाला यह अंतिम महाद्वीप था। 1642 में दक्षिण की तरफ खोज के लिए पहली बार डच ईस्ट इंडिया कंपनी के एक्सप्लोरर एबल टैस्मन निकले थे और उन्होंने ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट में एक आइलैंड की खोज की, जिसे आज के दौर में हम तस्मेनिया के नाम से जानते हैं। इसके कई सालों बाद 19 अप्रैल 1770 को ब्रिटिश एक्सप्लोरर और navigator captain James Cook Australia के साउथ ईस्टर्न कोस्ट पर पहुँचे। वो पहले यूरोपियन बन गए जिसने Australia के ईस्टर्न कोस्ट लाइन की खोज की थी। डच खोजकर्ताओं के विपरीत जेम्स कुक और उनके साथियों ने जल्द ही महसूस कर लिया कि Australia की भूमि पर बसना उनके देशवासियों के लिए संभव है। इसका मुख्य कारण वहाँ का फेवरेबल क्लाइमेट था। ब्रिटिश सरकार, जिसे अमेरिकन रेवोल्यूशन के दौरान नॉर्थ अमेरिका से बाहर निकाल दिया गया था, वो कॉन्विक्ट्स को भेजने के लिए नई जगह की तलाश कर रहे थे। कैप्टन कुक ने ऑस्ट्रेलियन कोस्ट पर पहुंचकर इस एरिया की मैपिंग की और Australia के ईस्ट कोस्ट पर ग्रेट ब्रिटेन का दावा कर दिया। 1788 में न्यू साउथ वेल्स में एक पीनल कॉलोनी को स्थापित करने के लिए ब्रिटिश शिप्स की पहली फ्लीट कैप्टन आर्थर फिलिप के कमांड के अंतर्गत सिडनी पहुँची। पीनल कॉलोनी एक तरह का सेटलमेंट था, जिसका उपयोग कैदियों को जनरल पॉपुलेशन से अलग करके कहीं दूर रखने के लिए किया जाता था। अक्सर ये कॉलोनी किसी आइलैंड या कॉलोनियल टेरिटरी पर बसाई जाती थी। 26 जनवरी 1788 को सिडनी के पोर्ट जैक्सन में ब्रिटिश द्वारा एक कैंप स्थापित किया गया और संघ का झंडा फहराया गया। यही तारीख आगे चलकर Australia के राष्ट्रीय दिवस के रूप में सेलिब्रेट की जाने लगी। यूरोपियंस के आने से पहले यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन आदिवासी लोग रहा करते थे। माना जाता है कि हजारों वर्ष पहले इन आदिवासी लोगों ने समुद्र के रास्ते आकर इस आइलैंड को बसाया था। यूरोपियन सेटलमेंट ने आदिवासी सोसाइटी को बुरी तरह से प्रभावित किया। हालाँकि शुरुआत में मूल निवासियों ने अंग्रेजों के अतिक्रमण के खिलाफ काफी विरोध किया, लेकिन भूमि पर कब्जा, रिसोर्सेज के लिए संघर्ष, भूखमरी और पॉक्स इन्फ्लुएंजा जैसी नई बीमारियों ने यहाँ के आदिवासी आबादी को नष्ट कर दिया। नतीजतन आज Australia की आबादी में मात्र तीन परसेंट आबादी ही मूल निवासियों की बची हुई है। नाइनटीन्थ सेंचुरी की शुरुआत में ब्रिटिशर्स ने आइलैंड के अन्य क्षेत्रों में आगे बढ़ना जारी रखा।
आने वाले सालों में ज्यादा से ज्यादा कॉन्विक्ट्स को Australia लाया जाने लगा और पॉपुलेशन ग्रोथ को देखते हुए न्यू साउथ वेल्स से अलग अलग कॉलोनीज कार्व की गई। 1825 में तस्मेनिया, 1836 में साउथ Australia, 1841 में न्यूजीलैंड, 1851 में विक्टोरिया और 1859 में क्वींसलैंड। इसके साथ ही साउथ Australia की स्थापना एक फ्री कॉलोनी के रूप में की गई। ये कभी भी पीनल कॉलोनी का पार्ट नहीं था। 1850 के दशक में ऑस्ट्रेलियन कॉलोनीज गवर्नमेंट एक्ट के तहत New South Wales, Victoria, South Australia और तस्मेनिया कॉलोनीज को रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट ग्रांट कर दी गई और इस तरह आधुनिक ऑस्ट्रेलियन स्टेट्स का निर्माण शुरू हुआ। 1850s से लेकर 1860s के बीच गोल्ड रिजर्व्स की खोज और 1890s के दशक में इंडस्ट्रियल स्ट्रगल के कारण यहाँ ज्यादा से ज्यादा लोगों ने बसना शुरू किया और Australia में रेडिकलिज्म और नेशनलिज्म का एक नया दौर आया। 1901 में ऑस्ट्रेलियन कॉलोनीज ने फेडरलाइज होने का फैसला किया, जिसके बाद ऑस्ट्रेलियन स्टेट को ब्रिटिश एम्पायर के अंतर्गत ब्रिटिश डोमिनियन के रूप में सेल्फ गवर्नमेंट प्रदान की गई। इन छह कॉलोनीज के फेडरेशन ने कॉमनवेल्थ ऑफ Australia को जन्म दिया और इसके साथ ही फर्स्ट जनवरी 1901 को गवर्नर जनरल लॉर्ड होप्टन द्वारा फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन की घोषणा के साथ कॉमनवेल्थ ऑफ Australia अस्तित्व में आया। आइए अब जानते हैं Australia के political system को। Polity of Australia. Politically Australia एक फेडरल पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है। इनमें सिक्स स्टेट्स और टेन टेरिटरीज शामिल हैं, जिसमें थ्री ऑनशोर और सेवन ऑफशोर टेरिटरीज में आते हैं। लगभग 26 मिलियन की आबादी के साथ Australia एक अर्बनाइज्ड देश है। कैनबरा शहर इस देश की राजधानी है, जबकि इसका सबसे अत्यधिक आबादी वाला शहर और फाइनेंशियल सेंटर सिडनी है। अगले चार सबसे बड़े शहर मेलबर्न, ब्रिस्बेन, पर्थ और एडिलेड हैं। Australia का संविधान सुप्रीम लॉ है, जिसके तहत Australia कॉमनवेल्थ स्टेट्स के साथ अपने संबंधों का संचालन करती है। Australia कॉन्स्टिट्यूशन एक्ट 1900 17 सितंबर 1900 को घोषित किया गया था और 1 जनवरी 1901 से लागू हुआ। हालाँकि इस संविधान को मूल रूप से ब्रिटेन की संसद के एक अधिनियम द्वारा कानूनी बल दिया गया, लेकिन 1986 के ऑस्ट्रेलियन एक्ट ने कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी बदलाव करने के लिए ब्रिटेन पार्लियामेंट की पावर को खत्म कर दिया। Australian system of government Britain और यूएसए के political system से मिलकर बनी है। यहाँ की फेडरल गवर्नमेंट तीन ब्रांचेस, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी में बटी हुई है।
इसके साथ ही ब्रिटेन का मोनर्क Australia का भी मोनर्क कहलाता है और वर्तमान में King Charles the third Australia के राजा और हेड ऑफ स्टेट के रूप में शासन कर रहे हैं और फेडरल लेवल पर गवर्नर जनरल द्वारा और स्टेट लेवल पर गवर्नर्स द्वारा रिप्रेजेंट किए जाते हैं। गवर्नर जनरल को Australia के प्राइम मिनिस्टर की सलाह पर राजा द्वारा नियुक्त किया जाता है और prime minister head of government के रूप में कार्य करता है। वर्तमान में एंटनी एल्बनीज Australia के प्राइम मिनिस्टर का पद संभाल रहे हैं। Australia political rights, democracy, quality of life, health, education, economic freedom और सेफ्टी के मामलों में दुनिया में सबसे ऊपर है। वर्तमान में Australia एक हाई इनकम Economy वाला हाईली डेवलप्ड कंट्री है। तो आइए नजर डालते हैं इस देश की अर्थव्यवस्था पर। Economy of Australia. दोस्तों, Australia दुनिया के सबसे इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज में से एक है। यहाँ की high income mixed economy natural resources से समृद्ध है। Australia bauxite, iron ore, lithium, gold, lead, diamond, uranium और जिंक जैसी कई मिनरल्स का दुनिया भर में लीडिंग प्रोड्यूसर है। इसके साथ ही Australia शीप और कैटल रियरिंग में भी आगे है। 90 परसेंट से ज्यादा वुल एक्सपोर्ट के साथ Australia वुल एक्सपोर्ट में दुनिया भर में प्रथम स्थान पर आता है। एग्रीकल्चरल और एनिमल रॉ मटेरियल से और भी कई उत्पाद बनाए जाते हैं। इनमें cotton, cheese, powdered milk, meat etcetera शामिल हैं। अधिकांश मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज विक्टोरिया और न्यू साउथ वेल्स में स्थित हैं। इसके अलावा Australia के एनर्जी रिसोर्सेज में कोल, हाइड्रोपावर, नेचुरल गैस और रिन्यूएबल रिसोर्सेज शामिल हैं। Australia के आर्थिक विकास का मुख्य कारण ट्रेड एंड ट्रांसपोर्ट रहा है। यहाँ की इंपॉर्टेंट सिटीज पोर्ट्स के पास स्थित हैं। इसके साथ ही ट्रांस ऑस्ट्रेलियन रेलवेज और कॉमनवेल्थ रोड हाईवेज होने से ट्रेड और ट्रांसपोर्ट आसान था, जिसने Economy को बढ़ावा देने में अहम भूमिका निभाई। वर्तमान में 2022 तक Australia दुनिया भर में ninth highest per capita income के साथ फोर्टीन्थ सबसे बड़ी Economy है। इस देश में हाई लेवल की कंपेटिटिवनेस और इकोनॉमिक फ्रीडम है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स पर Australia फिफ्थ रैंक पर है। इसके साथ ही 2022 तक इंडेक्स ऑफ इकोनॉमिक फ्रीडम में ट्वेल्थ और ग्लोबल कंपेटिटिवनेस रिपोर्ट में नाइनटीन्थ रैंक पर है। कंक्लूजन। दोस्तों, ये थी कहानी Australia की, जो दुनिया के सबसे एथनिकली डाइवर्स नेशंस में से एक है। ये एक लंबे इतिहास, समृद्ध Economy और खूबसूरत लैंडस्केप से भरा विशाल द्वीप है। यहाँ की यूनिक वाइल्ड लाइफ दुनिया भर से टूरिस्ट के लिए भी एक अट्रैक्शन का काम करती है। क्या आप भी Australia के बारे में कोई यूनिक और इंटरेस्टिंग फैक्ट जानते हैं? अगर हाँ, तो हमारे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिए। studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।